हाँ जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे किसी भी गाने में Chords का इस्तेमाल कैसे किया जाता है और किसी भी गाने के Chords कैसे निकाले जाते हैं और Chords के साथ गाने को कैसे बजाया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। यहाँ पे आज मैं जो बात करूँगा राग दरबारी के कुछ गानों की बात करूँगा। तो देखिए, सबसे पहले क्या है कि मैं आपको एक मोटा मोटा आसान तरीका बता देता हूँ। आप चाहें तो इस तरीके से भी सीख सकते हैं कि मैं अगर मैं चाहूँ एक रट्टाफिकेशन, जैसे आप खाली रट के भी आप Chords को बजाना सीख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको अभी इस आ, वीडियो के लेसन में आप देखिए कि मैं राग दरबारी के जो कोड बताने जा रहा हूँ आपको, जो मैं अभी कोड बताऊंगा ये आपके सारे गानों में लगेंगे। ये है राग दरबारी। राग दरबारी का जो पहला कोड रहेगा वो रहेगा सा कोमल गा पा, और जो दूसरा कोड रहेगा आपका वो रहेगा नी, कोमल नी है ये, रे मा, कोमल नी मंद्र सप्तक का है, ठीक है। और जो तीसरा कोड है वो है कोमल धा सा और आपका कोमल गा। ये आपका ये आपके तीन कोड हैं। ये तीन कोड अगर आप रट लेते हैं तो आपको अगर नहीं भी कोड का पता कि कोड कैसे निकालने हैं तो भी कोई चक्कर नहीं, आप अगर खाली तीन कोड भी निकल, रट लेते हैं तो भी आप किसी भी गाने में लगा सकते हैं। अभी मैं आपको कुछ एक गाना बजा के दिखाता हूँ। और देखिए, हर एक गाने का रूल क्या है, कोड लगाने का एक रूल होता है कि देखिए जब आप गाना बजाते हैं कि कोड लगता कहाँ है, कोड वहाँ पे लगता है जहाँ पे आपका होल्ड होता है, यानी कि गाने का ठहराव होता है। मान के चले मैं यहाँ पे गाना गा रहा हूँ, ये दुनिया, तो यहाँ पे जहाँ पे मैंने रुका ये दुनिया, यहाँ पे मैं रुका तो दुनिया पे कोड लगेगा। और ये रूल है, जहाँ पे रुके, जहाँ पे ठहराव है, कोड वहां पे लगेगा, ठीक है। और पहला पहला रूल ये है कि जो पहला कोड लगता है वो गाने में वो हमेशा सागा पा ही लगता है। कोई भी गाना उठा लीजिए, पहला कोड जैसे जैसे मान के चलिए यहाँ पे मैंने गाया मेरे रश के कमर, तो कोड लगेगा सागा पा, मेरे रश के कमर, तो मैंने गाया। देखिए मैं अभी यहाँ पे एक, एक बार आपको करके दिखाता हूँ। देखिए मैंने क्या किया, मैंने बजाया गाना यहाँ से, यहाँ से बजा रहा हूँ मैं, तीसरी काले से बजा के देखो, मेरे रश के कमर, तो मैं यहाँ पे रुका, मैंने होल्ड लिया और मेरा जो पहला कोड लगा वो लगा सागा पा। तो ये देखिए, ये सा है, शुद्ध रे है, ये कोमल गा, ये मा शुद्ध गा, ये शुद्ध मा। देखिए सा रे कोमल कोमल गा शुद्ध गा, देखिए ये आपका माँ है और ये तीव्र माँ है और ये पा। मेरे रश के कमल, तो पहला कोड लग गया सागा पा। हर एक गाना, कोई भी गाना पकड़िए, अभी मैं एक और गाना पकड़ता हूँ, दिल के अरमां आंसुओं में बह गए, तो देखिएगा पहला कोड यही रहेगा।
देखिए गाने यहाँ पे वही कोड लगा, ये पहला रूल है, ठीक है। और ये जो कोड अभी मैं आपको बताऊंगा कि कोड निकाले कैसे जाते हैं। ये जो मैंने कोड निकाले हैं, ये मैंने तीन कोड जो निकाले हैं, इनको मैं निकालने का आपको तरीका बताता हूँ। ये तो था एक तरीका कि ये कोड अगर आप रट लें तो आप कोई भी गाना में इसको बजा के इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी बात करते हैं कि कोड को मैंने निकालना कैसे। देखिए राग दरबारी में जो स्वर होते हैं, सा, शुद्ध रे, कोमल धा, सॉरी कोमल गा, मा, पा, कोमल धा, कोमल नी और तार सप्तक का सा। ये होता है राग दरबारी का आरोह। अभी अवरोह देखते हैं। तार सप्तक का सा, कोमल नी, कोमल धा, पा, मा, कोमल गा, रे और सा। ये आरोह है और ये अवरोह है। अभी जो चीज आपको करनी है, देखिए इनमें स्वर गिनी, कितने स्वर लग रहे हैं। एक तो पहला स्वर, दूसरा स्वर, तीसरा स्वर, चौथा स्वर, पांचवा स्वर, छठा स्वर और सातवां स्वर, टोटल आठ स्वर लग रहे हैं। लेकिन सा रिपीट हो रहा है यहाँ पे, तो सा को लेने की जरूरत तो टोटल देखा जाए तो अपना सा लग रहा है, शुद्ध रे लग रहा है, कोमल गा लग रहा है, मा लग रहा है, पा लग रहा है, कोमल धा लग रहा है और कोमल नी लग रहा है। तो टोटल हमारे ये सात स्वर हैं। देखिए अभी मैं इनके कोड बनाऊंगा, तो यहाँ पे मैं आपको कोड बनाने के लिए थोड़ा एक और चीज़ बताना चाहूँगा। देखिए कोड दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि मैंने हर एक वीडियो में बोलता हूँ, एक होता है मेजर कोड, एक होता है माइनर कोड। अगर आपको किसी भी स्वर का कोड निकालना, अगर मैं बोलूँ अगर आपको मेजर कोड निकालना, तो मेजर कोड को निकालने का जो फॉर्मूला है, एक नंबर, पांच नंबर और आठ नंबर, एक पांच आठ, एक सौ अट्ठावन, वन फिफ्टी एट, यानी कि पहला सुर, पांचवा सुर और आठवां स्वर। अगर माइनर कोड निकालना है तो पहला स्वर, चौथा स्वर और आठवां स्वर, ये फार्मूला है। अगर मान के चलिए मेरे को यहाँ पे अगर मैं बात करूं, जनरली एक मैं बात करता हूँ, मेरे को सा का कोड निकालना है, सा का मेजर कोड निकालना है, तो मैं लगाऊंगा एक पांच आठ। अभी देखिए ये आपका सा है, सा को पकड़ा मैंने, ये मेरा एक नंबर, फिर दो तीन चार पांच नंबर, फिर आठ नंबर, तो ये मेरा सा का मेजर कोड है। इसमें जो स्वर लगेंगे वो बनेगा सा शुद्ध गा पा। तो मैंने सा का यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे मैं एक बार लिख देता हूँ, ये मेजर कोड का और ये माइनर कोड का। अगर मेरे को मेजर कोड निकालता तो ये बनता है सा शुद्ध गा पा, ठीक है। अगर मैं सा का माइनर कोड निकालता हूँ तो मेरे को फार्मूला लगाना है एक चार आठ। अभी देखिए मैं सा का माइनर कोड निकालता हूँ, देखिए मैंने सा का माइनर, सा को पकड़ा, एक नंबर, दो तीन चार नंबर और आठ नंबर। अगर मैं सा का माइनर कोड निकालता हूँ तो सा कोमल गा पा बनता है, तो ये हमारा सा कोमल गा पा।
अभी देखिए ये हमारे दो कोड हैं। अभी हमें इसमें से पता करना है कि हमारा कौन सा कोड सही है। राग दरबारी के अगर Chords की बात करूं तो मैं अभी दो कोड बने हर एक स्वर के, तो अभी इसमें से पता करना है कि इसमें हमारा कौन सा कोड सही है। अभी देखिए यहाँ पे तीन स्वर है, पहला स्वर है सा, दूसरा स्वर है गा शुद्ध गा और तीसरा स्वर है पा। आप राग दरबारी में देखिए सा आपको मिल रहा है, ठीक है, लेकिन शुद्ध गा आपको कहीं पे नहीं मिल रहा, ना तो आरोह में मिल रहा है ना तो अवरोह में मिल रहा है, तो मतलब कि ये हमारा कोड नहीं लगेगा। देखिए अभी दूसरे कोड की तरफ जाता हूँ तो यहाँ पे आपको सा मिल गया, कोमल गा भी मिल गया और पा भी मिल गया। तीनों के तीनों अगर स्वर मिलते हैं किसी भी कोड में तब आपका वो कोड सही होता है। इस तरीके से कोड को निकाला जाता है। कोई भी कोड पकड़ लीजिए, किसी भी स्वर को पकड़ लीजिए, उसके कोड अगर राग के स्वर पता है तो आपको इस तरीके से हम उसको पहचानते हैं कि ये वाला कोड है। अभी देखिए ये कोड निकल गया ना हमारा एक कोड, तो अभी मैं इसी के ऊपर आपको एक गाना बजा के दिखाता हूँ और यही कोड मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। तो गाना कौन सा देखिए हमारा, तो गाना है देखा है पहली बार। देखिए सा गा पा कोड लग रहा है, सा कोमल गा पा। इस तरीके से देखिए मैंने कोड निकाला। अभी मैं मान के चलिए अगर मैं यहाँ पे एक कोड की बात करूँ तो अगर मान के चलिए मैं यहाँ पे कोमल धा का कोड निकालता हूँ, तो कोमल धा का कोड निकालने का तरीका यही रहेगा। पहले मैं लगाऊंगा मेजर कोड निकाल के देखूंगा, मेजर कोड निकालूंगा, ये हमारा कोमल धा है, तो पकड़ूंगा एक नंबर स्वर, ये पहला स्वर, दो तीन चार पांच नंबर स्वर और आठ नंबर स्वर। तो ये है हमारा कोमल धा का मेजर कोड। तो इसमें मैंने स्वर लिए कोमल धा, सा और तार सप्तक का कोमल गा, कोमल धा, सा, तार सप्तक का और तार सप्तक का कोमल गा, ठीक है। अगर मैं माइनर निकालूंगा तो इसका बनेगा कोमल धा, शुद्ध नी और तार सप्तक का कोमल गा। अभी देखिए यहाँ पे हमारा धा आपको कोमल मिल रहा है राग में, तार सप्तक का सा भी मिल रहा है और कोमल गा भी है, तो मतलब कि ये हमारा कोड सही है और इसमें हमारा शुद्ध नहीं लग रहा, ये कोड हमारा गलत है। अगर राग दरबारी का कोड धा स्वर का कोड निकाले तो ये आपका कोड बनेगा। तो ये देखिए ये मैंने कोड लिखवाया है आपको, ये देखिए ये वाला कोड। तो आप अगर ये तीन कोड भी रट लें तो आप राग दरबारी का कोई भी गाना पकड़े, कोई भी आंख बंद करके किसी भी गाने को पकड़ लीजिए तो आप उन गानों में कोड लगा पाएंगे। कोड लगाने का मैंने रूल बता दिया कि जहां पे ठहराव होता है वहां पे कोड लगता है। अगर मान के चलिए सा पे ठहराव आ रहा है तो कोड लगाना आपको सा गा पा, ठीक है। अगर आपका ठहराव शुद्ध रे पे आ रहा है तो आपको कोड लगाना है नी रे मा, ठीक है। अगर आपका ठहराव आ रहा है कहीं पे गा पे ठहराव आ रहा है तो आपका कोड लगेगा धा सा गा। तो ये तीन कोड आप रट लीजिए, इनको आसानी से घोल के दिमाग में बिठा लीजिए और ये आपके हर एक गाने में राग दरबारी का कोई भी गाना पकड़े तो ये तीन कोड आपके उन गानों में लगेंगे। अगर आप लोग किसी भी गाने के कोड बजाने सीखें, निकालने का तरीका मैंने बता दिया कि आप पहले उस राग का आरोह अवरोह लिखिए और पहचानिए कि उस राग में बस यही तरीका है कि Chords में देखिए, Chords का मतलब होता है कि तीन स्वर एक साथ दबाना, बस वो तीनों स्वर उस राग में होने चाहिए। अगर वो तीनों स्वर में से एक भी स्वर नहीं आपका उस राग में आ रहा तो मतलब वो Chords आपका नहीं लगेगा। तीनों के तीनों स्वर आपके उस Chords में जो है वो आपके राग में होने ज़रूरी हैं, ठीक है, तभी वो आपका सही Chords है। अगर नहीं है तो आपका मतलब आपका कहीं ना कहीं आपने गलती करी Chords निकालने में। और Chords निकालने का फार्मूला ये एक पाँच आठ से मेजर Chords निकलेगा, एक चार आठ से माइनर Chords निकलेगा। इस तरीके से आप किसी भी गाने की Chords निकाल सकते हैं, किसी भी राग के Chords निकाल सकते हैं। इसी तरीके से राग भैरवी के Chords निकलेंगे, इसी तरीके से राग शिवरंजनी के Chords निकलेंगे। हर एक राग का तरीका यही है, फार्मूला यही है, कुछ इसमें नया करने को नहीं है, कुछ नया सीखने को नहीं है, प्रैक्टिस से आएगा। आप प्रैक्टिस करिए Chords को, पहले कोशिश करो कि Chords को निकालते कैसे हैं। Chords को निकालना आ गया तो फिर आपको धीरे धीरे गानों में यूज करना ऑटोमेटिकली आ गया आ जाएगा, ठीक है। तो पहली कोशिश रहेगी आपको Chords को निकालना सीखिए, जब निकालना आएगा ऑटोमेटिकली फिर उनको बजाना सीखिए कि Chords को बजाना कैसे। तो ये छोटी सी कोशिश थी। अगर कोई भी दिक्कत हो कमेंट करिए, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आपको कहीं पे कोई दिक्कत लगती है तो आप कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को रिवाइंड कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं और अच्छे से दोबारा देख के उसको समझ सकते हैं। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, शुक्रिया।